गुड मॉर्निंग, सुप्रभातम। तो आज जो चर्चा का मुद्दा है वो मुद्दा रहेगा क्या, 69th BPSC. आप आए दिन यूट्यूब भी देख रहे होंगे, व्हाट्सएप पे भी मैसेज, लगातार मैसेज का मूवमेंट भी है, आप लोग पढ़े भी होंगे। 69 BPSC notification के बारे में जो कहा जा रहा है तो ये फर्स्ट वीक, जुलाई के फर्स्ट वीक में आ जाएगा। और एग्जामिनेशन का जो डेट है पीटी का वो लगभग क्लियर है, 31 सितंबर यही एग्जामिनेशन का डेट होगा। चूंकि BPSC इसके लिए सेंटर के संदर्भ में काम करना शुरू कर दी है। 69 bpscmains का भी डेट लगभग उन लोगों ने निर्धारित किया है और वो सामान्य तौर पे देखा जाए तो दिसंबर से जनवरी तक, यानी मेंस का एग्जामिनेशन भी हो जाएगा। कहने का मतलब है कि पीटी के लिए भी टाइम कम है और मेंस के लिए भी टाइम कम है। अब पीटी एग्जामिनेशन से अगर आप मेंस के डेट को देखेंगे तो बहुत कम टाइम लगेगा, या फिर पीटी के रिजल्ट के बाद अगर आप मेंस को देखेंगे तो लगेगा मुश्किल से एक महीने का टाइम मिलेगा। तो वैसी स्थिति में लगता है कि पीटी और मेंस की तैयारी बिल्कुल साथ-साथ होनी चाहिए। जो भी अच्छे स्टूडेंट हैं जिनका इस क्षेत्र में मेहनत लगातार चल रहा है या जो निकालना चाहते हैं, उन्हें पीटी के साथ-साथ मेंस को भी लेकर चलना पड़ेगा, तभी वो 69th BPSC mains के एग्जामिनेशन में अपने आप को कंफर्ट पाएंगे। अब सबसे पहले अगर हम चर्चा करें थोड़ा सा पीटी के संदर्भ में, तो एक बात तो स्पष्ट है कि 68 पीटी के क्वेश्चन को आप लोगों ने देखा है। क्वेश्चन के मोड में परिवर्तन आया, ये भी आपने देखा। क्वेश्चन के स्तर में भी थोड़ा परिवर्तन था, ये भी आपने देखा। आगे जैसी कोशिश BPSC की चल रही है, वो लग रहा है कि क्वेश्चन थोड़ा कंसेप्चुअल क्वेश्चन की संख्या बढ़ जाएगी। दूसरी बात, मोड में भी थोड़ा फर्क आएगा। अब ये बिल्कुल स्पष्ट हो चुका है कि जो 150 प्रश्न होंगे तो प्रश्न में जो विकल्प होता है ना, वो अब 5 के बजाय 4 ही विकल्प होगा, ए बी सी डी, 4 विकल्प होगा। अभी भी कमीशन कंफर्म नहीं है कि फोर इस टू वन होगा या थ्री इस टू वन होगा, लेकिन चांस ज्यादा बन रहा है कि निगेटिव मार्किंग थ्री इस टू वन रहेगा। वैसी स्थिति में आप ये सोचिए कि अगर क्वेश्चन कंसेप्चुअल पूछ रहा है, क्वेश्चन में निगेटिव मार्किंग थ्री इस टू वन हो, तो वैसी स्थिति में पीटी की तैयारी मायने रखती है। और पीटी की तैयारी भी समग्र रूप से कंसेप्चुअल स्तर पर, जैसे पहले तैयारी करते थे, छुटका टाइप मेहनत कर लेते थे, किसी गाइड को बना लेते थे, रट जाते थे, इस आधार पे पीटी निकलने वाला नहीं है। अगर पीटी निकालना है तो मेंस को ध्यान में रखते हुए पीटी की तैयारी करनी पड़ेगी, ताकि आपका कंसेप्चुअल पोर्शन भी अच्छा रहे और इंफॉर्मेटिव भी आपका अच्छा रहे। यानी इस रूप में मेहनत किया जाए कि पीटी के साथ-साथ मेंस की भी तैयारी हो, तो वैसी स्थिति में आपके लिए पीटी क्या होगा, आसान हो जाएगा। और एक बात तो मानना ही है कि कट ऑफ भले कंसेप्चुअल हो जाए, निगेटिव मार्किंग थ्री टू वन हो जाए, लेकिन टारगेट 90 प्लस ही होना चाहिए।
अगर उतना टारगेट है तभी आप सफलता के करीब होंगे, आप मेंस देने की स्थिति में होंगे। ये जरूरी है सोचना। यही सोच के आधार पे आपकी तैयारी होती है या आपके तैयारी का आधार ये सोच निर्मित करता है। ठीक है, अब रही दूसरी बात, आप मेंस की अगर आप बात कर लीजिए तो मेंस के क्वेश्चन का क्या मॉड्यूल होगा, BPSC ने इसको भी जारी कर दिया। तो जो BPSC ने मेंस का मॉड्यूल जारी किया है वो 68 मेंस का जिस प्रकार से क्वेश्चन था उसी पे आधारित है। यानी ये मानकर चलिए कि मेंस में अगर जीएस का क्वेश्चन अगर होगा, जीएस वन और जीएस टू, तो ये जैसे 68 के एग्जामिनेशन के क्वेश्चन का पैटर्न था ठीक उसी पैटर्न पे आधारित होगा। जहां पे आप देखेंगे क्या कि जीएस फर्स्ट में अगर तीन सेक्शन है तो तीनों सेक्शन का जो पहला क्वेश्चन होगा वो क्या होगा, शॉर्ट नोट्स के रूप में होगा, है ना। तीनों सेक्शन का फर्स्ट क्वेश्चन, जैसे पहला इसका, इसका भी पहला, कहने का मतलब ऐसे चौथा हो जाता है, और इसका भी पहला क्वेश्चन ये शॉर्ट नोट्स के रूप में होगा। और यहां पे आपको शॉर्ट नोट्स कितने लिखने होंगे, ए बी सी डी और ई, यानी तीनों में पांच पांच। कहने का मतलब है कि शॉर्ट नोट्स की कुल संख्या कितनी हो जाएगी, पंद्रह हो जाएगी। ठीक है, और फुल क्वेश्चन जिसको आप फुल लेंथ क्वेश्चन कहते हैं, तो सेक्शन ए का, सेक्शन ए का अगर देखेंगे पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, तो तीनों को अगर आप मिलाते हैं तो फुल लेंथ क्वेश्चन की संख्या कितनी होगी, फुल लेंथ क्वेश्चन की संख्या हो जाएगी पांच। कहने का मतलब है कि पंद्रह शॉर्ट नोट्स लिखना होगा और पांच फुल लेंथ का क्वेश्चन लिखना होगा। ठीक सेम पैटर्न सेकेंड पेपर में भी होगा, यानी आपको यहां पे भी बीस क्वेश्चन लिखने हैं शॉर्ट नोट्स और फुल लेंथ को मिलाकर, और यहां भी आपको बीस क्वेश्चन का आंसर लिखना है, क्या, फुल लेंथ और शॉर्ट क्वेश्चन को मिलाकर। दूसरी बात ध्यान देने की है कि हर एक सेक्शन का जो पहला क्वेश्चन होगा ये अनिवार्य होगा, इसमें कोई विकल्प नहीं होगा, ये अनिवार्य है, आपको A B C D E एकदम लिखना ही लिखना है, यानी हर सेक्शन का पहला क्वेश्चन आपको लिखना है। तो एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है कि अब गेस क्वेश्चन की संभावना मेंस में नहीं बनती है। दूसरी बात, शॉर्ट नोट्स होने के कारण ओवरऑल सिलेबस को कवर कर रहा है क्वेश्चन, तो वैसी स्थिति में जब तक आपकी समग्र तैयारी नहीं होगी, जब तक आपका प्रैक्टिस फुल क्वेश्चन पे, शॉर्ट नोट्स पे नहीं होगा, तो वैसी स्थिति में आंसर को लिखना आसान नहीं होगा। यानी अगर आप सफलता चाहते हैं तो आपके पढ़ने का तरीका, आपकी रणनीति में तब्दीली आनी चाहिए। और जो क्वेश्चन का मॉड्यूल दिया BPSC ने, तो देखिएगा फर्स्ट पेपर, फर्स्ट पेपर का फर्स्ट सेक्शन जो हिस्ट्री है, उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है भारतीय संस्कृति और स्वतंत्रता संग्राम। ठीक है, उसमें क्या लिखा हुआ? भारतीय संस्कृति और स्वतंत्रता संग्राम। बाकी सिलेबस में कोई फर्क नहीं है, सेम वैसा ही है, लेकिन फर्स्ट पेपर में उसने सीधे स्पष्ट कर दिया क्या, भारतीय संस्कृति, और दूसरा पार्ट इसी में ऐड क्या किया, स्वतंत्रता संग्राम। अब अगर आपने 68 के प्रश्न को देखा होगा, आप गौर करके सोचिए, अभी तक जो BPSC के मेंस का एग्जामिनेशन हुआ तो आर्ट का क्वेश्चन जब भी पूछा गया तो मौर्यन आर्ट, पाल आर्ट, Patna कलम, इसी तीन से क्वेश्चन रहा है। एक साल BPSC ने पूछ दिया था क्या, एक साल बिहार का कला और चित्रकला पे क्वेश्चन पूछा था, समग्र आर्ट से क्वेश्चन पूछा गया था। लेकिन अब अगर दे रहा है भारतीय संस्कृति, तो एक बात मानकर चलिए, जैसे ही शब्द आ जाता है संस्कृति, तो ये मानकर चलिए कि संस्कृति में भाषा और साहित्य ऐड हो जाता है, संस्कृति में समाज ऐड हो जाता है, संस्कृति में धर्म और दर्शन ऐड हो जाता है, संस्कृति में कला, कहने का मतलब वास्तुकला, मूर्तिकला, चित्रकला, ये सारा ऐड हो जाता है। अब ये एरिया काफी व्यापक हो गया, लेकिन मोटे तौर पे अगर देखा जाए तो विशेष रूप से BPSC अगर क्वेश्चन का पैटर्न बनाएगी या क्वेश्चन बनाएगी तो आर्ट से, क्योंकि पिछले बार अगर आपने जब देखा होगा, ऐसे संस्कृति मतलब एरिया बड़ा है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है अगर उसने क्वेश्चन के मॉडल में दिया तो। लेकिन अगर वो धर्म के, सॉरी, कला के स्तर पे भी अगर क्वेश्चन दे रहा है, तो एक चीज आपने देखा होगा पिछले बार 68 का जो मेंस का एग्जामिनेशन हुआ, उत्तर भारत की मंदिर शैली से फुल क्वेश्चन पूछा गया। पहले कभी BPSC में मंदिर शैली से क्वेश्चन नहीं था, लेकिन इस बार डाला गया, यानी इस बदले पैटर्न पे क्वेश्चन था। दूसरी बात याद कीजिए, एक क्वेश्चन पूछा गया था, क्या पूर्वी भारत में गुफा कला का विकास पूछा गया था। ये पहले कभी BPSC ने पूछा नहीं। इसका मतलब है कि आर्ट के अंतर्गत चाहे वो स्तूपा आर्ट हो, मंदिर आर्ट हो, गुफा आर्ट हो, चैत्य आर्ट हो, सभी से क्वेश्चन बन सकता है। या मूर्ति कला, चित्रकला से भी क्वेश्चन बन सकता है। कोई जरूरी नहीं कि मधुबनी पेंटिंग तक और Patna कलम शैली तक सीमित रहे या मूर्ति कला के क्षेत्र में क्वेश्चन ना हो। हो सकता है गांधार, मथुरा आर्ट से भी क्वेश्चन हो, शुंग कला शैली, अमरावती शैली से भी क्वेश्चन हो, गुप्त काल के गुप्तकालीन मूर्तिकला शैली से क्वेश्चन हो। तो अब जो आपका फर्स्ट पेपर है, फर्स्ट पेपर का सेक्शन ए, वहां पे विशेष रूप से मेहनत करने की आवश्यकता है। और बाकी के संदर्भ में भी अतिरिक्त मेहनत की आवश्यकता है, चूंकि पहला क्वेश्चन जो शॉर्ट नोट से है वो पूरे सिलेबस को अगर कवर करेगा तो वैसी स्थिति में आपको विशेष रूप से एक बेहतर रणनीति के तहत पढ़ने की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, तो ये एकदम बदला हुआ स्वभाव है BPSC का, बदला हुआ नेचर है। तो वैसी स्थिति में आपके कार्य करने का तरीका, आपकी रणनीति, आपका पुस्तक जिससे आप पढ़ते थे उसमें तब्दीली की जरूरत है और इस तब्दीली के साथ ही जुड़ेंगे तो आप सफल होंगे, इसकी गारंटी होगी। तो इसी उद्देश्य के निमित्त हम लोगों ने यानी Drishtikon IAS की ओर से कुछ प्रोग्राम शुरू हो रहा है। ये आने वाले 23 तारीख से, 23 जून यानी 23 जून। अब यहां से हम लोगों का एक मेंस के लिए बैच शुरू हो रहा है, bpsc mains, जिसमें जीएस के साथ साथ एसे, चूंकि 300 नंबर का एसे है जिसके आधार पे आपका मेरिट लिस्ट बनना है। और एसे के आपने क्वालिटी को देखा, जब एसे इंट्रोड्यूस हुआ था तो यहां लोगों को यह लग रहा था कि एसे पूछने का पैटर्न बिल्कुल ट्रेडिशनल होगा, महिला सशक्तिकरण, ठीक है, बेरोजगारी, निर्धनता, इस टाइप से क्वेश्चन होगा। लेकिन जब आपने एसे के क्वेश्चन को देखा होगा, बहुत इंटरेस्टिंग मतलब टॉपिक सब था। लेकिन एक बात तो स्पष्ट है कि एसे लिखने का पैटर्न, एसे के संदर्भ में सोचने का आपका तरीका, क्वेश्चन को समझने के तरीके, क्वेश्चन को समझना बहुत सहज नहीं है, उस पर भी मेहनत करने की जरूरत है। और एसे के लिए द बेस्ट तरीका होता है रेगुलर प्रैक्टिस में आ जाना, चीजों को समझना, <coughs> क्या डिमांड कर रहा है, अपने विचार को एक बेहतर अभिव्यक्ति देना। तो ये एक नियमित प्रैक्टिस से ही संभव है। तो इसके लिए यानी 23 जून से यानी मेंस के लिए, जिसमें आपका जीएस का फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर होगा और साथ में एसे उसमें समाहित होगा, ठीक है। इसके लिए हम लोगों ने एक बैच की शुरुआत की है, यानी 23 जून शाम को 4:30 PM to 7:30 PM ये क्लास का टाइम है, ठीक है। यहां से हमारा बैच शुरू हो रहा है, लेकिन सप्ताह में 3 दिन। अभी चूंकि पीटी भी आपके सामने है, इसलिए लगातार क्लास अगर मेंस का लिया जाए तो आप कंफर्टेबल महसूस नहीं करेंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए सप्ताह में वीकली 3 डेज ये मेंस पे वर्क चलेगा, जिसमें क्लासेज भी होंगे, 1-2 क्वेश्चन पे पर डे राइटिंग प्रैक्टिस भी साथ साथ चलेगा। और ये 3 दिन कौन सा होगा? शुक्रवार, शनिवार और रविवार, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, <coughs> जहां पे आप मेंस का क्लास भी ले सकते हैं और मेंस के लिए प्रैक्टिस भी रेगुलर कर सकते हैं। ये हम लोगों ने शुरू, ये मतलब कि 23 तारीख से शुरू हो रहा है। दूसरा, जिन लोगों को लगता है कि पीटी टारगेट कोर्स में आना चाहिए, या जो 69 के बाद अपीयर होने के मूड में है, ठीक है, उनके लिए पीटी का बैच भी शुरू हो रहा है। ये दो टाइम चलेगा, मॉर्निंग भी होगा, इवनिंग भी होगा। अपने सुविधानुसार अगर स्टूडेंट चाहें तो टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। मॉर्निंग का जो टाइमिंग होगा वो 7:30 टू 10:30 पीएम और इवनिंग का जो टाइमिंग होगा वो, सॉरी, ये यहाँ पे जो हो जाएगा, सॉरी मैं गलत लिख दिया हूँ, हम्म, टेन थर्टी एम और इवनिंग का टाइम जो होगा 4:30 टू 7:30 पीएम। साथ ही साथ इस सप्ताह सैटरडे से, इस सप्ताह सैटरडे से, कहने का मतलब 24 तारीख से, 24 जून से, 24 जून से 69th BPSC के लिए ओपन टेस्ट सीरीज की भी शुरुआत हो रही है। जो भी इंटरेस्टेड है वो नंबर आपके पास अवेलेबल है, आपको नंबर दिखाई देता है, आप आराम से फोन करेंगे, बात करेंगे और आप क्लास के टाइम के हिसाब से 2 दिन या 3 दिन का बिल्कुल फ्री सेशन ले सकते हैं, चाहे वो प्रीलिम्स में हो चाहे मेंस में हो। उस फ्री सेशन के बाद आपको अगर लगता है कि नहीं जुड़ना आपके लिए फायदेमंद है तो आप कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। लेकिन <coughs> एक बात जरूर ध्यान रखेंगे कि बिल्कुल पैटर्न बदला हुआ है, सिलेबस में भी परिवर्तन है, क्वेश्चन के पैटर्न में परिवर्तन आने वाला है, इसलिए हमें अभी से ही अपने आप को इस बदले पैटर्न पे प्रिपेयर करने की आवश्यकता है। क्योंकि अब जो मेंस का क्वेश्चन है वो समग्र अध्ययन का डिमांड करता है, पीटी का जो क्वेश्चन का लेवल है समग्र अध्ययन का डिमांड करता है, इंफॉर्मेशन के स्तर पे भी और कंसेप्चुअल स्तर पे भी। इसलिए बुद्धिमत्ता इसी में है कि इस बदले पैटर्न के हिसाब से अपनी रणनीति और पढ़ाई के तरीके को बदलने की आवश्यकता है। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू।